हलो, नमस्कार, आज हम देखेंगे कि कच्चे कठेल की सबजी कैसे बनाएं, यह कच्चा कठेल है, मार्केट में मिलता है और वो ही काट कर देता है, तो इसको काटने में भी बहुत प्रॉब्लम है, यह कच्चा कठेल है, तो मार्केट से जब हम लाते हैं, तो वो उससे कट व हैते हैं, तो हम पूरे ऐसे ही बनाएंगे, तो यह मैंने अच्छे पानी से दो लिया है, यह देखें, अच्छे से धूलें इसको, इसमें काले-काला मिट्टी, रेत वगरा कुछ चिपका रहता है, तो वो भी देख लें, हर पीस में ऐसे, नहीं तो वो जब हम कुकिंग कर कलते हैं, खाने में तो दात में कि-किस होता है, तो यह फर्स है, इसको अच्छे से वाश कर लें और धूलें, इम एन धूलिया है, अच्छे से यह देखें, साप पानी से दो लिया है, और इसकी गुट्लियों को हम ऐसे टैसरे हैं रहने देंगे, ऐसे ही निकालना तो चलिए देखते हैं, इसके लिए मैंने गेस जला लिया हैं और हम एक कड़ाई रख देते हैं, ये लोई की गड़ाई में हम ओईल डालेगे, 50 ग्राम ओईल है ये, और इसमें गरम हो गया आप कथेल छोड़ देंगे, तो देख़े हमारा कथेल हम डाल देते हैं, और ओईल हमारे दुआ नहीं छोड़ना चाहिए लेकिन गरम हो जाना चाहिए गैस पर तीनों गैस जल रही है बिजी है चूला काम चल रही है इसमें कभी किसी पर कुछ रखाए किसी पर कुछ रखाए है तो यह आप देख लीजिए इसको है ना ओयल में फ्राइ करना है और रख दीज यह स्लो कोकिंग में यह गलता रहेगा अपने आप और यह पकटी जाएगा और फ्राइडी हो जाएगा हमको है फ्राइब नहीं करना है ज्यादा ओयल में नहीं सेकना है 50 ग्राम और बस रख दीजिए कुछ नहीं करना है और यह चलाते रही यह अपने आप हो जाएगा अगर मान लीजे कटैल नहीं घल रहा है तो क्या करना है धक्किया हो जाएगा हमको ज्यादा करना है बस उतना करना है कि तोड़ा सा गल जाए है ना यह यह हो रहा है और कुछ इसका पानी है उसमें ये गल जाएगा जब तक हम अपना मसाला बना लेते हैं ये हाफ इस्पून तर्पमरीक पाउडर है और ये धनिया पाउडर है ये रेड़ इस्पून है धना पाउडर और दो इस्पून मिर्ची है ना दो इस्पून 500 ग्राम के लिए करेक्ट है क्योंकि हम कश्मीरी मिर्च नहीं डालेंगे हम ये तीखा वाला मिर्ची है हम इसको दो इस्पून डालेंगे ये तीनों मसाले हो गए हैं अब हम पानी डाल देंगे इसमें एक कप ताकि ये मसाला है ना हमारा फूल जाए बस इसको हाथ नहीं लगाना है ऐसी छोड़ दीजी जब तक हम अपना कटेल देख लेते हैं और इसको ठके रख देते हैं ताकि इस पर जल्दी से स्टीम लग जाया और गूगल जाया अब एक प्याज ले लेते हैं ये प्याज में कट लगाके रफली चॉप कर लीजे आप है ना हमको फाइन चॉप नहीं करना है रफली चॉप कर लिए है क्योंकि रफली चॉप है ना अच्छी से मिल जाती है मसाले में हमने रफली चॉप कर ली है इसको और जब तक हमारा कठेल भी हो रहा है जब तक हम ये तैयारी कर लेते हैं ये प्याज हमारी कट गई है एक बड़ा प्याज लिया है मैंने बस एक ही काफी है जो रह गए उसको भी छोटा पारिक कर लीजिए ये देखे रफली चॉप है जदा फाइन चॉप नहीं किया है मैंने ये हमारा प्याज हमारा रीडी हो गया है अब हम देख लेते हैं अब ये ना ये प्याज हो गया और ये मसाला रखा हुआ है रफली चॉप किया है ये ये देखे कोई छोटा है कोई बढ़ाया में ऐसी चाहिए और ये प्याज मसाला हमारा हो रहा है और ये हींग है और ये जीरा है हाना हींग जीरा और मसाला और प्याज अभी हम देख लेते हैं ये पते हैं तेच पते चाहर टी छोटी छोटे थ्चोटी तो ले़िया और ये पत्तर फूले है थोड़ा से ज्यादा नहीं कि और यह ने सिपड़ी बी चोड़ी अनदिप्र है उपट्टे की और जिता टील तरह और फॉल तोन के आज़ाना नहीं दाना गलें जाली है इसमें दाना भाली है कि तूट Bye कमारा कठेल भी रेडी हो गया है यह देखिए मैंने गैस बंद कर दी है और हम एना एक बंच है ना हरी मेथी ले ले लेंगे एक मुठी में आजा है उतनी है ना दो लिया है और इसको काट लीजे अगर कसूरी मेथी है तो वो उपर से डिलती है लेकिन अभी ठंडी का सीजन है ना तो हरी मेथी की सबजी में अच्छा फ्लेवर आता है तो अगर आपके पास नहीं है तो इसकिप कर दीजिए सुखा मेथी भी डाल सकते हैं उपर से कसूरी मेथी मेरे पास गीला है तो मैं गीला वाला हरा डाल रही हूँ प्याज के बाद हमने मेथी डाल दिया है ओईल में इसको सोटे कर लीजी इसको प्याज ओईल में बराबर फ्राई हो रहा है दोनों अभी देखिए कलर कितना अच्छा लग रहा है दोनों का और अभी हम पत्तर फूल डगड के डालेंगे हाथ से क्योंकि पत्तर फूल अगर हमने ओईल में डालाना तो उसका फ्लेवर कड़बा हो जाता है तो इसलिए मैंने उपर से डाला है यह देखिए हमारा रेडी है मसाल अब मसाला डाल दीजिए मसाला हमारा फूल गया है यह देखिए है बस दो मिनित राख दीजिए इसको ज़्हता दिन नहीं रखा है मैंने और अगर आप डारिक डालना चाहरे हैं नहीं हो पाएं तो भी डाल सकते हैं कोई दिक्कत नी है आडव इसको अच्छे सेहलाल अब इसको भूननी दीजी दो मिनिट और देखिए मसाला हमारा अच्छे से भून रहा है अभी प्याज हमारी दिख रही है तो ये इसमें प्याज न अपने आप उठ जाएगी आपको न चंक प्याज के नहीं लगेंगे ये प्याज है न अपने आप मेंस हो जाएगी यह दे हमारा मसाला हो ने वाला है यह हो गया है कितना अच्छा लेज बन रहा है एक थोड़ी चंक हैँ प्याज की वह हो जाएंगे अपने के मतलब खाने में प्याज नहीं आएगी पुरा लीज बन जाएगा मसाला हमारा बहुत अच्छा बना है यह देखिए न और ज्यादा लगता है, 100 ग्राम इसमें डाला है और 50 ग्राम हमने कड़ाई में डाला तो 150 ग्राम टोटल ओईल हो गया है हमारा, यह देखिए, अब कठेल केक जो हमने फ्राई किये है रोस्ट वो डाल दीजी, कठेल, यह हाप गल गई है और थोड़ा सा मसाले में गल जाएंगे, और इसको अच्छे से मसाले में मिला दीजी, यह देखिए, कलर हमारा कैसा आया है, कसूरी मेती वगएरा हमें कुछ वो कश्मीरी मिर्च वगएरा हमें डालने की ज़रूरत नहीं है, अगर कसूरी मेती डालना है, तो उपर से डालेंगे, लेकिन मैंने तो हरा मेती डाल दि दीजिए इसमें, वन इस्पून तो नमक लगी जाएगा इसमें, एक स्पून भरके नमक डाल दीजिए, और इसको मिला के रख दीजी, अगर हमने नमक डाला है तो कठेल अपना पानी छोड़ेगा, मसाला अभी, और इसको दबा के ढखके रख दीजी, यह ढख जाएगा और स्टिम में हो जाएगा, इसमें थोड़ा सा पानी आ गया है, क्योंकि हमने नमक डाला है तो रिलीज हो गया, इसमें अगर आपका कठेल ज़्यादा रोष्ट हो गया है, तो आप इसमें दो इस्पून पानी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने ज़्यादा रोष्ट नहीं किया है, मैंने ऐसे ही किया है, और धक्के रख दिया था, तो मैंने ज़्यादा ब्राउन नहीं किया है, इसलिए मैं पानी नहीं डाल लूँगी, आप चाहे तो इसमें अधिकटोरी साइट से पानी डाल दीजिए, और धक्के रख दीजिए, ये कठेल हमारा रेडी है, ये हो ग अपला दीजिए, और ये हमारा कठेल रेडी है, है न, ये देखे, ये सुखा कठेल, हमारा बुंजबां कठेल है, रेडी है, ये देखे, हमारा कठेल रेडी है, कितना अच्छा टेक्चर लग रहा है इसका, वो खाने में तो बहुत टेस्टी है, ये है, वो हैल्दी भी है यह healthy recipe है, यह देखे, हमारी कटल का texture कितना अच्छा आया है, बस यह धियान रखना है, इसमें पत्ते जीरा कुछ जलना नहीं चाहिए, और गार्निश कर दीजिए दनिया पत्ती से यह देखे, हमारा कटल कितना अच्छा बना है, tasty तो बहुत ही है, no doubt, बहुत yummy है, बहुत tasty है वो खाने में भी बहुत अच्छा लगा, thank you, thank you, thank you